Hello friends, welcome back to my channel Idea Unloaded आप शोभा के साथ। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी एक साड़ी है जो मैंने आप लोगों के साथ पहले वीडियो शेयर किया है और वो मेरे पीछे ही है वो टंकी जिसका मैंने Cover बनाया था साड़ी में से और इसमें सिर्फ ये पल्लू बचा है और ये कुछ पीसेस बचे हैं बॉर्डर के। तो अब ये देखिए, मैं इसमें से इनका यूज़ करके अगर मुझे चाहिए होगा तो इनका यूज़ करूँगी। और मैं ये मेरा Cylinder है, Cylinder आपको पता है सबके घरों में ही होते हैं, कोई बहुत अच्छे होते हैं, कोई बहुत गंदे। ये देखिए कितना घिसा हुआ है और ऐसे कहीं पे भी रखते हैं तो बुरा सा लगता है, तो मैं इसका Cover बना रही हूँ। तो ये जो पल्ला है, है तो बहुत सुंदर है, तो इसका Cover भी बहुत सुंदर लगेगा। तो ये देखिए, मैं पहले इसको मेज़र कर रही हूँ कि ये पल्ले की जो लंबाई है वो इस पे लंबाई चौड़ाई मेरे Cylinder को Cover करेगी कि नहीं करेगी, क्योंकि मेरे पास कपड़ा इतना ही है, मुझे ऊपर के साइड से भी बनाना है और नीचे से Cover भी करना है। तो उसके बाद ही मैं इसको बनाऊंगी। तो ये देखिए पूरा Cover हो रहा है और ऊपर की साइड जो पीको हो रखी है मैं उसको ऊपर की साइड रखूँगी। तो मैं उसको ना यहाँ से नाप रही हूँ अपने इंची टेप से कि इसकी लंबाई कितनी होगी। तो मैंने स्टैंड पे रखा हुआ है ये अपना Cylinder, तो उसकी मैं लंबाई जितना तक स्टैंड है वहीं तक लूँगी। मैंने स्टैंड के नीचे नहीं नापूँगी क्योंकि कभी ऐसा होता है नीचे रखना होता है तो नीचे वो ले जाएंगे तो वो थोड़ा सा गंदा हो जाएगा, इसके लिए मैं इतना पे स्टैंड है उतने तक ही इसकी लंबाई रखूँगी। और इस तरीके से मैंने ये थर्टी फाइव के करीब मैंने इसकी लंबाई रखनी है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने इतना कट कर लिया है और कट मैंने नीचे की साइड से किया है जहाँ पे पहले ही कटिंग हो रखी है, क्योंकि मुझे जो पीको हो रखी है वो साइड मुझे ऊपर रखनी है तो उसको मैंने कट नहीं किया है। तो इसमें कुछ डिज़ाइन भी बना हुआ था तो मैंने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद ये देखिए मेरा इस तरीके से बन इतना हो गया है। और मैंने इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा है कि मैं ऊपर फ्रिल दूंगी तो एक इंच ऊपर फ्रिल रखा एक्स्ट्रा रखा है और नीचे मैं इसको नीचे से मैं इसको फोल्ड करूँगी तो उसको मैंने एक्स्ट्रा रखा है। अभी देखिए ऊपर की साइड में इस तरीके से उसको Cover करूँगी। तो मैंने इसको डबल में इसको मेज़र कर रही हूँ कि मेरा ये पूरा आता है कि नहीं आता, और ये मेरा पूरा आ रहा है डबल में भी, मतलब मेरे पास कपड़ा काफ़ी है, इसका अच्छा सा Cover बन जाएगा। तो ये देखिए, तो यूज़ तो मैं सिंगल ही करूँगी, लेकिन मैं डबल इस तरह कर रही हूँ कि अगर थोड़ा लंबा छोटा करना हो तो हो जाए उसमें से। तो आप ये देखिए मैंने जिस तरीके से अपने टंकी का ऊपर Cover के लिए मैंने ड्राफ्टिंग की थी उसी तरीके से मैं ये अपने Cylinder के ऊपर के गोलाई के ड्राफ्टिंग कर रही हूँ। मैंने इसके ऊपर इस तरीके से रखा है और जहाँ पे वो पकड़ने का है वहाँ पे मैंने पूरे में इसको राउंड में इस पर ड्राफ्टिंग कर दी है। ये देखिए मैं कट कर रही हूँ, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन जब कट करूँगी तो वो आपको दिख जाएगा कि मैंने कहाँ पे गोलाई में इसको ड्राफ्टिंग की थी। ये देखिए इस तरीके से मेरा गोल आ गया है। मैं इसको नाप के देख रही हूँ और ये देखिए पूरा आ रहा है, बिल्कुल फिट है। अभी देखिए मैं कपड़े का पीस मैंने लिया है एक, उसमें मैं इसको राउंड में इसको आ, इस पर निशान लगा रही हूँ और निशान लगाने के बाद मैं सिलाई के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा भी इसमें रखूँगी। ये देखिए इस तरीके से मैंने वो कर निशान लगा लिया है। अब मैं देखिए चारों तरफ से एक एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ क्योंकि वो सिलाई में जाएगा। तो ये देखिए मैं इस तरीके से निशान लगा रही हूँ और जो मैं जिस पर मैंने निशान लगाया है उस पर मैं कट कर दूँगी। देखिए मेरे एक गोलाई में कट हो गया और आपको अब दिखाई दे रहा होगा कि शेप किस तरीके से आ रही है। मैंने इसको ऊपर रख के भी इसको मेज़र कर लिया और ये देखिए चारों तरफ से बाहर निकल रहा है। अब देखिए जो मैं चारों तरफ से मैंने इसको डबल में फोल्ड किया था, मैं सिंगल में इसको सिलाई कर रही हूँ और अब ये जो राउंड वाला शेप है उसको मैं इस तरीके से लगा रही हूँ और ये मेरा ऊपर का साइड का बन जाएगा। देखिए मेरी जो मेरा पल्लू था उसका कितना सुंदर यूज़ हो रहा है और पल्लू का जितना कपड़ा था उसमें ही मेरा ये Cover बन गया था। इसके लिए एक्स्ट्रा भी ज़रूरत नहीं पड़ी और डिज़ाइन भी बहुत सुंदर है, कपड़ा भी बहुत सुंदर है और बहुत अच्छा बन गया है। ये देखिए सिलाई करने के बाद ये देखिए मैं इसको मेज़र कर रही हूँ और बिल्कुल फिट आ रहा है। अब इसके ऊपर मैं नीचे वाला हिस्सा जोड़ूंगी, लेकिन मैं पहले इसको कट करूँगी, जो एक्स्ट्रा है उसको कट करूँगी। तो ये देखिए जहाँ पे मेरा नीचे वाला हिस्सा था तो जिस साइड को पीको हो रखी थी वहाँ पे मैंने दो इंच के करीब नीचे मैंने कच्चा बखिया वाली सिलाई मारी है और उसको मैंने फिर एक साइड से मैं धागा खींच लिया है और जिससे इसमें अच्छे से चुन्नटें आ गई और बहुत सुंदर लग रहा है। अब मैं इसको जोड़ूंगी। जोड़, जोड़ने के लिए ये देखिए मैंने इसको पूरे अच्छे से बिठा के और जहाँ पे ये आ, आपको ये दिखाई दे रहा है इसके आ, नीचे तक जहाँ तक मुझे गोलाई लेनी है वहाँ पे मैंने ये निशान लगा रही हूँ और फिर मैं इसको एक साथ इसको कट कर दूँगी। अब कट करने के बाद ये देखिए मेरे पास गोल में आ गया था और अब मैं जो मैंने ये फ्रिल बना रखी है नीचे वाले हिस्से का, तो उसको मैं अपने Cylinder के गोल वाले हिस्से के साथ मैं इस तरीके से ज्वाइंट कर रही हूँ। देखिए मैं सीधी तरफ की सीधी तरफ से इस पर सिलाई लगा रही हूँ और चुन्नटे में बीच में देती हुई पूरे में देनी है मुझे, तो इसको इस तरीके में फैलाती हुई सिलाई लगा रही हूँ और बहुत सुंदर मेरा ये बन के तैयार हो रखा है और बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट में है और बिल्कुल थोड़ी सी जो मेहनत लगी है हमारी वही एक्स्ट्रा है और बाकी बिल्कुल फ्री ज़ीरो कॉस्ट में। जैसे मैं ज़्यादातर आप लोगों का शेयर करती हूँ कि जो भी मेरे डीआईवाई होते हैं वो ज़्यादातर ज़ीरो कॉस्ट के होते हैं। तो ये देखिए बन के तैयार है और आप ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा।
ये देखिए, मैं इसको नीचे से भी जोड़ दिया है, इसको चारों तरफ़ से मैंने बंद कर दिया है और ये मैंने साइड में रख दिया। कितना सुंदर लग रहा है, कोई बता नहीं सकता है कि ये Cylinder है और बहुत सुंदर लग रहा है। अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर मिलूँगी। बाय।